आज हम देखेंगे पूर्णांकों के निम्नलिखित अवधारणाओं से संबंधित उदाहरण। निम्नलिखित संख्याओं को संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर निरूपित यानी रिप्रेजेंट कीजिए। किसी संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए सबसे पहले एक रेखा खींचिए और उस पर समान अंतर पर कुछ बिंदु अंकित कीजिए। इनमें से किसी एक बिंदु को शून्य से व्यक्त कीजिए। आप किसी भी बिंदु को शून्य से व्यक्त कर सकते हैं। अब पहली संख्या है धन तीन, जो कि एक धनात्मक पूर्णांक है। संख्या रेखा पर पूर्णांक धन तीन निरूपित करने के लिए हम शून्य के दाईं ओर तीन कदम चलेंगे और जिस बिंदु पर हम पहुँचेंगे उसे नाम देंगे धन तीन। अगली संख्या है पाँच। क्या आप बता सकते हैं यह धनात्मक पूर्णांक है या ऋणात्मक पूर्णांक? सोचिए सोचिए। आपने सही सोचा। धनात्मक पूर्णांक साधारणतः चिन्ह के बिना ही लिखे जाते हैं, इसलिए पाँच एक धनात्मक पूर्णांक है। धन तीन की ही तरह संख्या रेखा पर संख्या पाँच को निरूपित करने के लिए हम शून्य के दाईं ओर पाँच कदम चलेंगे और अंतिम बिंदु को नाम देंगे पाँच या धन पाँच। अगली संख्या है ऋण छह। यह एक ऋणात्मक पूर्णांक है, इसलिए इसे व्यक्त करने के लिए शून्य के बाईं ओर छह कदम चलेंगे और जिस बिंदु पर हम पहुँचेंगे उसे नाम देंगे ऋण छह। इस प्रकार हम संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करते हैं। अगला उदाहरण, निम्नलिखित संख्याओं के बीच इन चिन्हों में से सही चिन्ह का प्रयोग करें। यहाँ हमें दी संख्याओं की तुलना यानी कंपैरिजन करनी है और तुलना के आधार पर संख्याओं के बीच इन चिन्हों का प्रयोग करना है। इसके लिए हम संख्या रेखा का उपयोग करेंगे। संख्या रेखा पर अगर कोई संख्या किसी दूसरी संख्या के दाईं ओर हो तो वह बड़ी संख्या होती है और अगर कोई संख्या दूसरी संख्या के बाईं तरफ़ हो तो वह छोटी संख्या होती है। आइए पहले एक और ऋण छह की तुलना करें। इसके लिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करेंगे। धनात्मक पूर्णांक एक शून्य से दाईं ओर एक कदम की दूरी पर व्यक्त किया जाएगा और ऋणात्मक पूर्णांक ऋण छह शून्य से बाईं ओर छह कदम की दूरी पर व्यक्त किया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, एक ऋण छह के दाईं ओर है, इसलिए एक बड़ी संख्या है और ऋण छह छोटी संख्या। ध्यान दें, चिन्ह का खुला मुँह हम बड़ी संख्या की तरफ़ रखते हैं। ठीक इसी तरह।
ऋण पाँच और शून्य की तुलना करने के लिए आइए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। शून्य तो हमने पहले ही व्यक्त कर लिया है और ऋण पाँच शून्य के बाईं ओर पाँच कदमों की दूरी पर व्यक्त किया जाएगा। चूँकि ऋण पाँच शून्य के बाईं तरफ़ है, इसलिए ऋण पाँच छोटी संख्या है और शून्य बड़ी संख्या। इसी तरह ऋण तीन और ऋण दो की तुलना करने के लिए हम ऋण तीन और ऋण दो को संख्या रेखा पर व्यक्त करेंगे। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं, ऋण तीन ऋण दो के बाईं ओर है, इसलिए ऋण तीन ऋण दो से छोटी संख्या है और ऋण दो ऋण तीन से बड़ी संख्या है। आज हमने देखे पूर्णांकों के निम्नलिखित अवधारणाओं से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।